तो वही सेम विचारधारा आज बेरी भी है कि आज के टाइम में कुस्वाहा का राजनिति में पोजिशन क्या है अस्थान क्या है आज हम बोलते हैं कुस्वाहा लोग की बिहार में हमारी तीस्री सबसे बड़ी आबाती है अगर मुस्लिम के बाद यादब के बाद देखा जा है कि नमस्कार मेह दुपक विशाल और आप देख रहे हैं बिगने उजनाए लिए चुकि बिहार में भी जारखंड और महराष्ट के साथ साथ बिहार में भी चुनावी विगुर बच चुका है विधान सभा इच्छे सीटों पर बिहार में उप चुनाव होने है और साथ ही स इसे तो यह उद्योग पती हैं लेकिन समाज सेवा में भी इन्होंने काफी अपना सहयोग दिया है तो इनसे समझेंगे चुकि अब समाज सेवा और उद्योग धंदा को छोड़ करके पूरी तरह से यह राजनीती की तरफ रूख करने वाले हैं और इनसे हम कुछ कमाम अब में भी अपना सहयोग दिया है लोगों का अब अचानक से राजनीती में अपना कदम जमाने की तेजारी कैसे हो रही है जी जी सबसे पहले तो मैं अचानक से राजनीती में नहीं आ रहा हूँ मेरा में उद्यों से होता है कि मैं अपने समाज को हर छेत्र में मजबूत क कैसे करूं मैं पिछले 20 सालों से मैं अपना बिजनस कर रहा था और 20 सालों से बिजनस करने के बाद मैं पिछले पांच वरसों से अपने समाज के लिए समाज सेवा का का काम कर रहा हूं खासकर सिक्षा के छेतर में क्योंकि मैं ऐसा मानता हूं कि किसी भी समाज को मजबूत करन के लिए सिख्षा के साथ राजनीती को भी मजबूत करना बहुत ही जरूरी होता है जैसे सिख्षा समाज को मजबूत करती है वैसे ही राजनीती समाज को दिशा देती है तो मुझे यह लगा कि जहां मेरे जैसे पढ़े लिखे हुआ अपने समाज को मजबूत करने के लिए सि समाज सफल नहीं हो पाएगा या जो मुकाम पे उसको पहुंचनी चाहिए उस मुकाम पे हमारा समाज नहीं पहुंच पाएगा तो हमें क्या है कि समाज को मजबूत करने के लिए हर छेत्र में मजबूत करना होगा चाहे हो सिक्षा का छेत्र हो चाहे हो बेवसाय का छेत्र हो चाहे हो जौब का छेतर हो, चाहे हो राजनीति का छेतर हो. तो मुझे लगा कि राजनीति के ऊपर भी काम करना चाहिए ताकि आने वाले समय में हमारा समाज एक मुकाम पर हासिल करें. चुकि अभी बिहार की राजनीती में तमाम बड़े दिगज हैं, पहले सस्थाकित हैं, और अभी हाल ही में एक और नया चेहरा सामने आया आए आपका परशांथ की स्वर्ग की रूप में, चुकि अपने समाज की बात कही है, तो किस समाज और किस वर्ग की बात करें, पुरे करते हैं, तो ऐसे मैं बिहार की किस तब के को लेकर के आपकी उमीदे हैं कि जो आपके सांथ जोड़ना चाहेंगी, पहली बात तो क्या है कि मेरा उदेश राजनीती करना नहीं है, मेरा उदेश है कि अपने समाज या अपने गरीब, या बंचित, या अपने डलिस, सोसित को हर छेत्र में मजबूत करना उसी में एक छेत्र राजनीती का भी छेत्र है जैसे मैंने बोला कि किसी भी लोगों को अगर मजबूत करना है तो पार्टिकॉलर हम एक छेत्र में मजबूत करने से कोई भी समाज या कोई भी राज या कोई भी देश मजबूत नहीं हो सकता है तो जहां मैंने सिक्षा के लिए काम कर रहा था, तो मुझे लगा कि अपने समाज को या अपने गरीब लोगों को, अपने सोशित लोगों को अगर मजबूत करना है, तो राजनीती को भी मजबूत करना जरूरी है। अब क्या है कि कोई भी इनसान जब मजबूत होता है तो पहले वो अपने परिवार को मजबूत करता है उसके बाद अपने समाज को मजबूत करता है फिर अपने गरीब दली सोसितलों को मजबूत करता है तो वही सेम विचारधारा आज मेरी भी है कि आज के टाइम में कुसव वहाँ लोग की बिहार में हमारी तीसरी सबसे बड़ी आवादी है अगर मुस्लिम के बाद यादब के बाद देखा जाए तो कुसवाहा की तीसरी सबसे बड़ी हमारी आवादी बिहार में है लेकिन राजनीतिक में हमारी अस्थान का है हम कहां पे खड़े हैं आज क्या हाला से लोग सत्ता में आते हैं, शार्षन करते हैं और कुसवाहा को फिर साइट कर दिया जाता है. जब इस बार लोग सभा का चुनाब हुआ, तो कुसवाहा को एक भी टिकट नडिये के परतियासी नहीं दे, नडिये के डल नहीं दे पाएं, बीजेपी के, एक टिकट दिये भी ह फिर सुबाइट को लगातometers, जोन फिर साइट करें, तो क्या हम्वाईच हम उस लाइक के हैं, इतने हमारी बड़ी आवादी है, 14% हम अपनी आवादी की बात कर रहे हैं, तो हमारे उसिंट वाले के पास लोग जाके टिकट मांग रहें, टिकट की भीग मांग रहें, तो हम हमारा तो अचिमेंट हमारी उपलब्धी तब होती जब 3% वाले 2% वाले हमारे पास आके टिकट मांगते तो हम उस लेवल पे हम क्यों ना काम करें एक तरफ हम काते हैं कि हम चंद्रगुप्र मौरिया के बंसज हैं हम समराथ हसोक के बंसज हैं जिन्होंने सिर्फ मगध ही नह पर अपना शासन और राज किया आज उन्हीं के बंसज हम उन्हीं के बिरासत से आते हैं तो हम एक मगध पे भी हम अपना राज नहीं कर पा रहे हैं शासन नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे एक कहीं न कहीं एसास हुआ कि आज के टाइम में हमें अपने समाज को मजबूत करने की ज़रूत है, हर छेट में मजबूत करने की जरूत है, इसलिए हमने सोचा कि हमारे समाज कहीं न कहीं बिखरा हुआ है, एक जगाई कत्रित नहीं है, तब ही आज के time में हर राजनितिक दल के लोग, हमारे समाज का फैदा उठा रहे हैं भोट बैंक का यूच कर रहे हैं सिर्फ भोट बैंक के लिए कर रहे हैं बाकि हमारे समाज के लिए कोई भी राजनितिक के दल जो इज्जत मिलनी चाही थी जो हक मिलनी चाही थी वो आज तक हमें मिलने पाई तो हमारा अभी जन आश्रवास संबात का मेन उदे से ही है कि मैं अपने समाज के लोगों से मिलू पुरे बिहार में हर जिले में लोगों से मिलू अपने समाज अपने दली जैसे जो आज के टाइम में हलात हमारे कुसबाहा समाज की है, वही दलिसोसित लोगों की भी है, वही अलपसंख्यक लोगों की भी है, तो जो काम मैं अपने समाज के लिए करना चाह रहा हूँ, वही काम मैं दूसरे समाज के लिए भी करना चाह रहा हूँ, जितनी बड़ी हमारी भ समस्या को समझूँगा और जो समस्या मुझे अपने परसनल लेवल पे मैं सोल्व कर सकता हूँ उस उस समस्या को मैं अपने परसनल लेवल पे मैं सोल्व करूँगा और जो समस्या परसनल लेवल पे सोल्व नहीं हो सकता है तो एक समाज का एक पूरा हर जिले में बैठक होगी meeting होगी और उन लोगों का आगे का क्या उदेश से क्या चाहते हैं हमारे समाज के लोग चाहते क्या अगर वो बोलते हैं कि नहीं कोई ऐसे लीडर की जरूरत है जो पूरे समाज को पूरे अब संख्या पिछ़ए दर्जित लोगों को लीड कर सके बिहार के विकास के लिए काम कर सके तो अगर नया विकल्ब बोलते हैं नई पार्टी बोलते हैं नया चेहरा बोलते हैं तो हम समाज के फैसला के साथ हैं अगर समाज को लगता है कि नहीं आप सिर्फ लोगों को साथ देजे, जो और लेडी पहले के नेता हैं, या राजनितिक दल बने हुए हैं, किसी ना किसी पार्टी में हैं, तो मैं उनका हाथ मजबूत करने के लिए भी तैयार हूँ, तो मेरा ये उदेश ने है कि मुझे राजनितिक में आके मुझे अपनी पार्टी बनानी है, या म साजनीतिक जो कर रहे हैं उनका हाथ मजबूत करना है और अगर मुझे समाज बोलती है कि नया नया विकल्प की जरूवत है तो मैं अपने समाज की जो हैसला होगा उसको मैं हमेशा अपने सर माथे पे रखोगा अभी आपने एक शब्द काजिकर किया स्वसित बंचित जो कि जगदेव बावु उसके समर्थक रहे हैं हमेशा उसकी लड़ाई लड़ते आया हैं लेकिन ये जो तमाम नितिश कुमार हों लालू यादव हों या फिर और वी जो नेताब अब तक जो बिहार के सर्था में सिर अब आप एक नए जायगाने के उमिद कर रहे हैं तो कैसे इस पर चलेंगे ने क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जो लोग बाकी के लोग जो बोल रहे हैं वो पहले भी राजनीति कर रहे हैं मैंने पहले भी बोला कि हो सिर्फ भोट बैंके लिए राजनीति कर र अगर मैं राजनीती में आ रहा हूं अपने समाज के हाथ को मजबूत करने के लिए, तो मैं कितना कुछ त्याग करके आ रहा हूं मुझे पता है, मेरे बिजनस के उपर एफेक्ट पड़ेगा, मेरे फेमिली के उपर एफेक्ट पड़ेगा, मेरे बच्चे के उपर एफेक्ट नहीं है मुझे ऐसा नहीं कि हां मैं कुछ भी बोल रहा हूं तो राजनीतिक के लिए बोल रहा हूं या जो नेता जैसे लोग बोलते हैं वैसे बोल रहा हूं मैं पिछले मैंने आपको बोला कि पिछले पांच वर्सों से मैं समाज के लिए सेवा कर रहा हूं खासकर सिक्षा क चेतर में, तो मैंने कभी भी अपना कोई ब्रांडिंग नहीं किया, कोई मार्केटिंग नहीं किया, मैं हर बच्चे कम से कम 30-35 बच्चे को गोध लेता हूं, और उनके सिक्षा की जितने भी एजुकेशन की जो सारे फाइनेंसियल आर्थिक खर्चा होता है, उसको मैं उठात है, वो और लेड़ी मेरा काम चल रहा है, समाज के लिए, समाज को मजबूत करने के लिए, तो जिस तरह से मैं पांच साल से मैं अपने समाज को मजबूत करने के लिए सिक्षा के ऊपर काम कर रहा था, उसी तरह से मैं राजनीति के लिए भी काम करूँगा, तो नेता लोग वह होते हैं कि अपने बोर्ट बण के लिए यह कुछ भी बोलते हैं कि हाँ जग्दे बाबो के विचार धारको मैं भी मानता हूँ अगर सच में आप आपपको बिचार dharmak या फिर आपके समाज के वो तमाम लोग जो आपको पुरी तरह से नहीं जानते हैं, उनके बारे में एक ब्रीफ देजिए कि वो आपको अच्छे से समझ सके हैं। देखिए, जहां जहां मैंने काम किया हैं, उस जगा पे काम कर रहे हैं, यह सचाई है कि पुरे बिहार के लोग अभी तक नहीं जाने हैं, क्योंकि मैं पुरे बिहार में अभी तक काम नहीं किया था, मैंने नवादा से, मैंने वही बोला कि कोई भी इनसान मजबूत होता है, फिर अपने घर को मजबूत करता है फिर अपने समाज को मजबूत करता है फिर अपने जिला को मजबूत करता है तो वही सेम प्रोसेस मैंने किया जब मैंने मैं मजबूत हुआ तो अपने घर को मजबूत किया अपने परिवार को मजबूत किया अपने समाज को मजबूत किया उसके बाद जिला को मजबूत किया, जिला के साथ साथ मैं मगत के एरिया में में काम करना सुरू किया, उसके बाद मैं पुरे जिला में आप काम करना सुरू किया, मैं गुजरात में रा रहा हूं तो गुजरात में भी मैंने गरीब बच्चों को काम किया, जो सादियां भी मै शिकांत सिनहा, हलाकि ये कुसवाज जाती से आते हैं, लेकिन टाइटल सिनहा से आप कन्फूज मत पूएगा, और बिहार में इन्हों ने बहुत सारे बच्चों के पढ़ाई की खर्चा उठाई है, समाज सवाब के तरफ इनकी काफी रुजहान रहा है, अब राजनीती में भी अपने पएर जमाने की कोशिश में लगे हुए हैं, तो तमाम बिहार की जन्ता जो भी लोग देख रही हैं, उनको पता है कुने क्या करना है, और हम ऐसे तमाम ख़वरों को लेकर कहते रहेंगे, आप बने रही हमारे साथ, नमस्क्रार.